गाज विडियो में डिसक्स करने वाले हम Break और Continue और हम लोगों ने Loops देगे थे पिछले विडियो में और I hope। कि आप लोगों वह लूप समझ्च में आ गए हूंगे आज Break और Continue देखेंगे अगर आप लोग ने अभी तक ये C++ की प्लीलिस्ट को access नहीं किया है तो मैं कहूंगा कि आप लोग ये C++ की प्लीलिस्ट को access कर लीजे क्योंकि यही वो जगह है जहां पर मैं सारे के सारे वीडियोस अप्लोड कर रहा हूं step by step हमने यहां पर लूप के बारे में देखा था हमने वाइल लूप डूइल लूप फॉर लूप सी प्लस प्लस के लिए किस तरह काम करते हैं अब यहां पर मैं क्या करूंगा एक नहीं फाइल बनाऊंगा सबसे पहले तो और इसका नाम में रख दूंगा ट्यूट 11.cpp और यहां पर आप लोग को एक टेकनीक बताना चाहता हूं कोट snippets में अगर आप लोग जाओगे और यह हमारा क्या कहते हैं optional रहेगा ऐसा नहीं कि आप लोग को इसको यूज गरना है और आप लोग को सिर वीजुल स्टुडियो को यूज गरना है ऐसा बिलक बना चाहते हो आप लोग C++ चुन लेना और आप लोग को क्या करना है यह जो comment आउट हुआ है इसको uncomment करना और जैसे मान लो मैं boilerplate नाम से प्रोग्राम बनाना चाहता हूं boilerplate रख दूगा इसका नाम और मैं रख दूँगा this is a boilerplate save किया मैंने और मैं आपर क्या करूँगा यह लगा दूँगा hash include iostream और इसके बाद अगली line में रख दूँगा यह जो using namespace वाली होती है वो और इसके बाद अगली line में रख दूँगा जो मेरी यह रहती है int main रहती है int main return 0 तो basically मैं क्या कर रहा हूँ एक snippet बना रहा हूँ जैसे कि हम लोगों ने देखा था पिछले वीडियो में कि हम लोगों ने built-in snippet को इस्तेमाल किया था तो कुछ वैसा ही करने जा रहा हूँ मैं ठीक है तो यहाँ पर देखो मैंने ऐसे कर दिया और यह $1 का मतलब होता है कि आपकी tab कहा पर रहेगी तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ठीक है अभी इसको बना के दिखाता हूँ फिर पर चलेगा आप लो अब यहाँ पर आप लोग लिखा हूँ अब यहाँ पर अगर आप लोग देखें तो मैंने आपर प्रिफिक्स में लॉग लिखा हुआ है मैं प्रिफिक्स में लिख दूंगा boilerplate code ठीक है और मैं जैसे यह करूँगा तो CPP के अंदर जैसे मैं आपर boilerplate code लिखूँगा तो य लिखाने के लिए आप लोग को simply क्या करना है यहाँ पर backslash and लगा दो और I guess हो जाना चाहिए तो मैं आपर boilerplate code लिखूँगा यह देखो मेरे पास एक नई जो लाइड हो यह आपर आ चुकी है और आप लोग यहाँ पर बड़े अराम से इनिंट्स वगरा भी लगा सकते हो बड़ अगयन मैं आप लोग से कमगा कि आप लोग इसको जाता से जाता यूज करें boilerplate code मैंने आप लिखा यह देखोई निंट्ड भी आ गया और यहाँ पर भी मैं काम करता हूं कि एक tab लगा लेता हूं उससे क्या होगा ना कि जो मेरा tab है यानि कि मेरा करसर है वो finally यहाँ पर रहेगा यहाँ पर backslash tea हमें लगाना चाहिए तो मैं यहाँ पर एक जो तरीका है इस्तिमाल करने का इन चीजों को उसके इसाब से इस्तिमाल करता हूं backslash tea यहाँ पर लगाता हूं और अभी यहाँ पर मैं जैसी boilerplate लिखूँगा तो यह देखो यहाँ पर मेरा जो करस बता रहा हूं तो मैं आपर boilerplate code लिखूँगा बूल नहीं boilerplate code और यहाँ पर देखो मैंने boilerplate code लिख दिया मैं आपर directly इस boilerplate code को यहाँ पर ला सकता हूं और एक for loop लिख सकता हूं अब देखना मैं जैसे यहाँ पर for लिखूँगा आप लोग देखना है यहाँ पर for लिखते यहाँ पर और इसके पास cout i handle ठीक इस program को run करूँगा तो obviously मेरे पास 0 से लेकर 3 तक numbers जो हैं वो print हो जाएंगे जिसकि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अब मार लोग for some reason में चाहता हूँ कि अगर 2 आता है मेरे पास वैसे ही मैं इस loop को exit कर दूँ तो मैं आपर क्या करूँगा मैं लिख सकता हूँ आपर कुछ इससा से if i equals to equals to 2 तब आप क्या करें तब आप break कर दें और break का क्या मतलब है break का मतलब है लूप को छोड़ दें और लूप को छोड़ने का क्या मतलब है कि जो यह लूप चल रहा था वह exit होगे सीधे नीचे आजाएगा देखो आई की value 2 होते ही यह क्या करेगा बहार आ जाएगा तो जैसे आई की value 2 होगी यह loop मेरा exit हो जाएगा तो अगर मैं आपर 40 भी लगा दूँ तब भी 0 के लिए loop चलेगा 1 के लिए loop चलेगा 2 जैसे ही होगी आई की value वह print तो हो जाएगा लेकिन उसके बाद यह चीज मैंने लि किया तो यहाँ पर 0,1,2 आ गया 2 क्यों आया क्योंकि मैंने break करने से पहले यह code लिखा होगा था अगर मैं यह code break करने के बाद लिखूँ तो 2 प्रेंट नहीं होगा 0 और 1 प्रेंट होगे क्योंकि जैसे यह break exit होगा break execute होगा मेरा जो loop है वह exit हो जाएगा यनि कि मैं loop से बार करने की problem है तो और आपर मैं जैसे इसको run कर रहा होगा 0 और 1 प्रेंट होगे 2 इसलिए प्रेंट नहीं हुआ क्योंकि 2 जो है आपर और वो मैंने बाद में आपर प्रेंट किया हुआ था उससे पहले मैं break हो चुका हूँ ठीक है तो यह reason है कि मेरे पास 2 प्रेंट नहीं और पीछे जाकर क्या करो दूसरी iteration रण करो अब यह चीज समझाने के लिए मैं एक दूसरा for loop बनाना चाता हूं तो मैं क्या करूंगा इसको comment आउट करूंगा और आप लोग को एक दूसरा for loop बना कर दिखाना चाता हूं तो दूसरा for loop मैंने इस तरह बना के दिखा दिया आप लोगों को अब मैं आपर क्या करूंगा कि if i equals to equals to continue कर दूंगा और देखना क्या difference आएगा मैंने आपर continue किया तो क्या होगा कि वो 2 को skip कर देगा वह वाली जो iteration है उसको skip कर देगा बाकी सारी iteration चलती रहेंगी तो अगर मैं इसको run करूंगा तो देखो 39 तक यह गया लेकि नीचे आप जो भी लिखा हुआ है उसको रोक के continue करो अगली iteration पर तो अगली iteration पर continue करवाना है मुझे उसके लिए मैं continue statement यह use कर सकते हूं तो break और continue का यह काम होता है और आप इनको while, do while, for इन सारे loops के लिए के साथ इस्तेमाल कर सकते है ठीग है so I hope कि यह जो break और continue का concept ही तोड़ कर क्या करो नीचे चले जाओ बाहर निकल जाओ इस लूप से continue का बतलब होता है कि अभी जो iteration है यानि कि अभी जो जो code selected है जो चला रहे हो उसको बस यहीं पर रोक दो अगली iteration पर चले जाओ यानि कि अगर i is equal to zero के लिए चलाई है i is equal to one के लिए चलेगा i is equal to two के चल रहा होगा जैसे continue दिखेगा इसको यहीं रुख जाएगा इसके बाद जो भी लिखा है आपने वो execute नहीं होगा और यह सीधा i is equal to three पर जम कर देगा लेकिन अगर यह break होगा तो i is equal to three पर जम नहीं करेगा यह बाहर ही आजाएगा निकल के लूप से तो यह है मेरा break और continue i hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा break और continue और उसी के साथ साजी जो snippet बनाया है बहुत काम की चीज़ है मैं आशा करता हूँ कि यह भी आप लोग को समझ में आ गया होगा और इस तरह कि आप लोग जो है और भी snippets बना सकते हैं और मैं तो यह जो snippets विजिल स्टूड करेंगे वो यह boilerplate होगी तो यह boilerplate तो कम से कम जो है बनती है snippets में तो simply यह जो लिखा हुआ था उसको मैंने comment out किया uncomment किया uncomment करने के बाद मैंने prefix change किया मैंने यह नाम change कर दिया मैंने body जो थी इस की वो change कर दी और उसमें मैंने आपको $1, $2 का meaning बताया क्या होता है फिर उसके बाद यहाँ पर हमने जो description था उसमे this is boilerplate लिख देता हूँ तो यहाँ पर जब मैं boilerplate लिखूँगा तो यह description में इस देखो मुझे दिखा रहा है this is a boilerplate अब मैं अगर read more पर जबंगा तो यह मुझे दिखा रहा है this is a boilerplate मुझे यह भी दिखा रहा है कि snippet कैसा दिखा देता है तो यह snippet भी दिखा रहा है ठीक है साह हो कि यह clear हो गया आप लोग को concept और आप लोग ready है अच्छे C++ programs बनाने के लिए एक बात यहाँ पर मैं बता रहा हो जाता हूँ यह playlist अक्सेस नहीं करें अभी भी तो आप लोग kindly इसको access कर ले और उसी के साथ-साथ अगर आप लोग ने इसको bookmark नहीं किया यहाँ क्लिक आप लोग को source code मिल जाएगा उसी के साथ-साथ अगर आप लोग ने इस video को लाइक नहीं किया तो kindly like जरूर कर दें इस video में मुझे से काफी अच्छा लगता है काफी खुशी मिलती है और I hope video like करके आप लोग को भी खुशी मिलेगी सो अभी के लिए इस वीडियो में इदने है गाइस thank you so much guys for watching this video and I will see you next time